नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का दा इलेक्ट्रो यूनिवर्स में तो दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने इलेक्ट्रॉनिक की सीरीज इस्टार्ट कर दिया और उसमें अल्मुस्त अपना फर्स चैप्टर जो कि सी आ रो डी एस और फंक्शन जनलेटर है उसको भी complete कर लिया, उसका practical portion and question series बची है, मैं बहुत जल से जल कोशिश करूँगा उसको upload करने की हो सकता है, मैं कल या परसो में उसके practicals upload कर दूँ, बाकि आज हम अपने next topic के उपर बढ़ते हैं, जो कि यह PCB है न दोस्तों, तो copy pen उठा लीजिए, फटा फट से तयार हो chemistry biology तो नहीं feel कर रहे न, यहां पर मैं उस PCB की बात नहीं कर रहा हूं, मैं PCB यहां पर printed circuit board की बात कर रहा हूं, है न दोस्तों, अगर अभी भी समझ में नहीं है तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, फिर उसको मैं आपको एक बार समझा देता हूं, ठीके दोस्तों, तो PCB के पीछे components हैं, ठीके दोस्तों, PCB के पीछे components लगे हुए है, अब इस PCB की जरूरत क्यूं पड़ी, PCB है क्या आखिरकार, आपन वो सब जानते हैं, आपके दिमाग में questions चल रहा होगा, normally आप जो electronics से जिनका relation है, वो लोग तो जानते होंगे PCB के बार है, but feel आया जा रहा हूं तो इस तरीके से में आपको जरा समझा दूँ अब, तो दोस्तों, PCB में, सबसे पहले अगर हमें पुराने टाइम की बात करूं, तो जिससे आपने पहले की TVs, टेलिवीजन वगरा देखा होगा, या कंप्यूटर वगरा देखे होगे, तो आपने ये एक बात नोटिस बड़े होते थे, कंप्यूटर हो गया, या फिर टेलिवीजन वगरा हो गया, तो वो साइज आज के टाइम पर आप देखते होगे, TVs को LED LCD वगरा ने रेप्लेस कर दिया है, वो आज कितनी चोटी पतली होते हैं, और उनका वेड़ बड़ा नहीं होता है, आज आप अपने ह वो है अपना PCB, तो दोस्तो एक बार imagine करें, जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ, कि अगर जो components वगरा ने में लगे रहते हैं, वो components अगर जिसे आपन wire वगरा का यूज करते हैं, बाहर किसी चीज़ को connect करने में, तो components को connect करने में, अगर हम wire का यूज करें, तो आप सोचते सारे components लगे रहते हैं, अगर वो इनी तरह components में, अगर हम wire का यूज करेंगे, और भी बहुत सारे components का, इधर से उधर wire, इधर से इधर wire, इसी तरह wire का यूज करेंगे, इनको connect करने के लिए एक दूसरे से, तब सूच सकते हैं, circuit कितना ज्यादा complex हो जाएगा, circuit बहुत ज्य आया, बहुत भार ही आया, खुशी में मिठाईयां बाट दीजेगा, तो आप समझ जाएगा, बट गलती से दोस्तों, अगर गलती से आपके TV थोड़ा भी खराब हो गया, और आप इसको लेके गए सुधारने के लिए, ये सुधारने के लिए जब mechanic खोलेगा इसको, खोलन बहुत भी एक साल का टाइम देतें कि भाया, एक साल बाद आयेगा, अब हमारे दुकान में एक साल बाद बनके तयार हो जाएगा, दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए PCB का इंवेंशन हुआ, तो ये जो प्रॉब्लम है, इसको सॉल बाद ने पार है, जो भी खराबी बगरा और उतना ज्यादा वेट जो हो रहा है, तो इसके लिए PCB में आप समझ गयोंगे PCB क्या है, तो अब हम ये जानते हैं कि PCB में होता क्या है, दोस्तों, PCB में कुछ नहीं, एक इंसुलेटिंग सबस्टेंस होता है, एक इंसुलेटिंग की होती है, यानि की conductor की, उस conductor उस metal का नाम क्या है, copper, सबसे पहले एक प्लेट ली आपने इंसुलेटिंग प्लेट, इंसुलेटिंग प्लेट यानि कि क्या, जिसमें current फ्लो नहीं कर पा रहा है, हना दोस्तों, इंसुलेटिंग इंसुलेशन यानि कुछ आलक, कुछ आलक में इसके उपर insulating material की coating करके जो हमारे tracks हैं वो complete होय आते हैं तो उनी tracks के थुरू हम एक component को दूसरे component से connect कर पाते हैं ठीक है दोस्तों अगर हम इसी तरह वायर से connect करते रहे तो बहुत जादा complex बन जाएगा इस चकर से हमने PCB का invention किया है यह बात याद रखिएगा कि यहाँ पर जो मैटल है जो conductor है जिसकी tracks वगरा बनी रहती है वो मैटल का नाम किया है CU यानि की copper ठीक है दोस्तों आप से पूछा जा सकता है कहीं पर CU copper का use होता हूँ ठीक है दोस्तों समझ रहे हो आप अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं आगे इंट्रोट तो आप इनको पता चलिए कि PCB क्या उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आगया होगा PCB है क्या हमें क्यू जरुत पड़ी आगे चलता हूँ मैं components में कैसे components हम यहाँ प अगर नहीं पता तो मैं एक बार बता दूं active component वह component है जो processing का काम करते है और passive component वह component है जो processing का काम नहीं करते आपके समझने के लिए easy समझने के लिए में इसका example बता दू जो active component है उसके example में आप बोल सकते हो जिसे हमारा transistor हो गया है ना दोस्तों अब हम आगे बढ़ें तो इसमें types of PCB है ना दोस्तों तो अब यहां पर ध्यान देना जो आपके questions आने वाले ना एक कुछ भी हो तो इसमें जो नोट्स के लिए जो में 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 questions हैं में में factors हैं आपको वह बताने जा रहा हूं यहां पर अगर आपने यहां पर ध्यान दिया तो आपको additional अलग से questions में ज्यादा problem नहीं आएगी most of the questions यहीं सही आपके पूरे clear हो जाना है तो दोस्तों PCB में types of PCB दो टाइप की PCB होती है दोस्तों एक होती है जो कि metallic layer पर dependent है और दूसरी जो है वो insulating substance पर dependent है अब बात की जाए metallic layer पर तो metallic layer के अंदर भी तीन टाइप की PCB है पहली है अपनी single layer PCB single layer single दोस्तों नाम सी पता चल रहा है पढ़के कि single यानि कि सिर्फ एक साइड है तो जिसमें सिर्फ एक साइड जो है हमारी tracks बनी हुई है एक साइड है हमारा जो है PCB है वो होती है single layer PCB है और यहां पर आप यह बात बहुत अच्छे से ध्यान दें कि यहां पर जो method इसको बनाने में यूज की जाती है उसका नाम है print and itch और die cut technique आप से पूछा जा सकता है कि single layer printed circuit board बनाने के लिए कौन से technique का यूज के जाता है तो फटाक से copy pen पर अभी साइड है ठीक है double layer PCB में हमारी method यूज होती है plated through hole और non plated through hole बोथ दोनों टेकनिक का यूज के जाता है यहां पर plated through hole technique और non plated through hole technique ठीक है दोस्तों उमिद कर रहा हूँ आप समझ रहे हो यह questions आप से पूछे जा सकते हैं तो आप लिख लीजिए ठीक है then multi layer PCB multi layer PCB याने की न साइड है तो इस तरीके से जो multi-layered हैं वो PCB वो उनको कहता है अपने multi-layered PCB और इसको बनाने में जो method की use होता है वो होती है plated through hole technique ठीक है तो इसके लिए भी जो अपनी double layer है उसमें भी plated through hole और non plated through hole भी but multi-layered के लिए सर्फ plated through hole technique तो यह तीनों आप specially ध्यान दीजेगा मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ यह आपसे को question में पूछा जा सकता है तो मैं उमीद करता हूँ आप metallic layer में आप समझ गये होगे मैं आपको मोटा मोटा जो questions के लिए पूछा जा सकता है मैं उसको आपको बता रहा हूँ भी then insulating substance की बार ही second जो अपना है insulating substance में दो टाइप जो elastic ना हो हाना अगर आपको मैं बताना चाहूं then like यह मैं एक paper लिया अब यह देखो मैं easily इसको फोल्ड कर ले रहा हूँ यह जो property है इसको आपन कहते हैं फोल्ड हो जा रहा जो इस property को आपन कहते हैं elastic है यानि कि flexible flexible मुड जा आपना जो है change कर दे रहा है then अगर मैं अपना आपना है कि यह mobile phone है mobile phone को ले रहा हूँ अगर मैं इसको मोड रहा हूँ तो क्या मोड रहा दोस्तों यह नहीं मोड रहा ना यह जो property यह है rigid property ठीक है दोस्तों यह property होती है rigid तो यह दो टाइप की property हैं यहाँ पर flexible जो है उसके लिए यह ध्यान दीजीगा अब यह मैं बहुत important question पुछन आ रहा हूँ फटा फटा से लिख लो polyester और polymide का use किया जाता है flexible PCB को बनाने के लिए दोस्तों polyester और polymide का यह आप से पूंचा जा सकता है लिख लो और जो इसकी जो thickness होती है वह ची 0.1 mm सों सकते है दोस्तों किता छोटा 0.1 mm की thickness होती है तब ही flexible है अब बात कर हमें 2nd rigid की तो rigid जो है दोस्तों rigid याने की मैंने जिसा बताया जो elastic नहीं है जो जल्दी मुड़ेगा नहीं है तो वह जो है अब यह type complex circuits होते हैं तो इसमें इता ज्यादा कुछ जानने के लिए इता special नहीं है आपके लिए then but rigid जो है जो है जो जिससे में हमने पढ़ा multi-late PCB multi- बन गई तो वह easily fold नहीं होगी ठीक है दोस्तों तो वह है यहां पर rigidity एक छोड़े complex होते हैं बागे यहां पर important मैंने आपको बता दिया polyester और polymide याद रखिएगा इसको note कर लीजिएगा पूछा जा सकता आप से flexible में किसका use होता है then आगे बढ़ू मैं तो अब आपन जा testing of PCB में तीन टाइप की methods होती है हमारी जिसमें पहली जो method है वह है bareboard testing ठीक है दोस्तों and second जो है वह है in circuit testing third one जो है functional testing ठीक है यह तीन टाइप की testing होती है सबसे पहले तो अगर जो PCB हमारी उसको हम देख के हमारे visual inspection के थुरू भी हम उसको पता लगा सकते हैं कि हां कहां क्या problem अगर circuit बहुत जादा complex है ना उसकी continuity check करने है देखना है टेस्ट करना है तो उसके लिए हम इन तीनों method के उपर dependent है अब यहां पर जानने वाली सबसे important चीज यह है कि इन तीनों में सब bareboard testing और in circuit testing में जिसका use होता है वो है यह ठीक है दोस्तों इसको ध्यान दीजिगा यह स ठीक है तो उमीद करता हूं आप यहां पर समझ गया होंगे बैड ऑफ निल्स का यहां पर use होता है और यह तीन इसकी testing है PCB की और एंटर हमने बता दी आपको PCB क्या है अगर नहीं होता तो क्या problem होती और हमने इसके components भी बता दी आक्टिव पैसे और इसके types भी बता दी है कि यह होते हैं और जो questions यहां पर बन सकते हैं मैंने वह भी आपको explain कर दिया कि कॉपर यहां पर मैटल का यूज होता है मैटल लेयर में सिंगल लेयर जो है वह प्रेंट एंड इच और डाइकर टेकनिक का यूज होता है यहां पर इसको बनाने के लिए single layer को डबल लेयर को प्ल टेकनिक औली और यहां टेस्टिंग में bed of nails important है और यहां flexible पॉलिसर और पॉलिमाइड का यूज किया जाता है ठीक है दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का lecture बहुत अच्छे सा समझ में आया होगा और मैं इसका जो second lecture है जिसमें हम जानेंगे conformal coatings क्या होती है और जो PCB उसके applications क्या है एडवांटेज क्या है तो वह हम जानेंगे हमारे next lecture में उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की class समझ में आया होगी बाकी आप हमारे चल्म में बने रहिए और इसी तरह पढ़ते रहिए ठीक है दोस्तों थैंक्यू